नमस्कार दोस्तों, हम आपके लिए बहुत सरल सवाल आए हैं। चौथा सेट है सन तेईस का। कह रहा 60 मीटर ऊंचे किसी भवन के शिखर से किसी मीनार के शिखर और पाद के अवनमन कोण क्रमशः 30 सेंटीमीटर तथा 60 सेंटीमीटर है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। अब देखिए यहाँ पर एक चीज समझने वाली है कि अवनमन कोण बना रहा है। देखिए क्या है, शिखर और पाद के अवनमन कोण, यानी ऊपर से नीचे दिखाया, यानी कि भवन ऊंचा है, मीनार छोटी है। तो ये हो गया भवन हमारा 60 मीटर का और ये हो गई मीनार। ठीक है, अब देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है 60 मीटर ऊंचे किसी भवन के शिखर से किसी मीनार के शिखर, यानी कि यहां का, यानी कि ये इस हिसाब से रहेगा, ये अवनमन कोण 30 है। जब ये 30 है तो ये भी हमारा 30 ही होगा। ठीक है, आगे कह रहा है पाद के अवनमन कोण, यानी कि यहां नीचे के, और ये, अब ये पूरा कोण, मतलब ये पूरा कोण है 60, ये रहा, तो ये भी हो जाएगा 60 अंश। ठीक है, अब कह रहा है मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, यानी अब ये एच पूछ रहा है। अच्छा, ये पूरा भवन है यहां से यहां तक, ठीक है, और ये हो गया कितना एच, तो फिर ये कितना हिस्सा होगा, ये होगा 60 में से ये वाली दूरी, ये भी तो दूरी एच होगी, जब ये एच है तो यहाँ तक ये भी एच होगी। ठीक है, जब यहाँ तक एच होगी तो इसमें से एच कम कर दें तो इतना हिस्सा आ जाएगा। तो अब देखिए क्या है कि हमने ए बी तो मान लिया है भवन, और पी क्यू मान ली है हमने मीनार, और सी ए बीच में एक डिवाइडर हो गया है। तो ठीक है, माना, माना पी क्यू मीनार की ऊंचाई बराबर एच मीटर। ठीक है, अब क्या है, ए बी एक भवन है, भवन है, ठीक है, ए बी भवन हो गया, तो ए बी बराबर 60 मीटर दिया है पेपर में ही, तो ए सी क्या होगा, ए सी हमारा होगा 60 माइनस एच। अब बस लगाना चालू कर दो। अब देखो यहाँ पर 45 नहीं है तो यहाँ पर हम कुछ भी लगा लें, पहले चाहे इसको हल कर लो चाहे इसको हल कर लो, अब किताब का काम खत्म हो गया। तो देखते हैं भाई, तो त्रिभुज पहले इसको ले लेते हैं चाहे या इसको लोगे बताओ, पहले पूरा एक साथ ले लेते हैं, ठीक है। तो ए बी क्यू में, ए बी क्यू में टेन साठ है बराबर लंब यानी कि A B upon B Q. क्यों? यहाँ पे सीधा सीधा साठ का मान होता है रूट थ्री, ए बी का मान पूरा पूरा साठ है और बी क्यू ऐसे हो गया। तो देखो बी क्यू बराबर इधर कर लो, तो बी क्यू बराबर साठ बटे में रूट थ्री। अब रूट थ्री से गुणा करना पड़ेगा, नहीं गुणा पर करना पड़ेगा, ये आगे मालूम पड़ेगा, तो इसको यहीं पे ऐसे रोक देते हैं, ठीक है। अब पुनः थोड़ा दूरी पे कर लेते हैं, पुनः त्रिभुज अब छोटा वाला ए सी पी में, ए सी पी में तो टेन तीस अंश बराबर लंब ए सी बटे आधार सी पी बराबर इसको लिख सकते हैं ए सी अपान में बी क्यू। क्यों? चूंकि सी पी बराबर बी क्यू, यानी कि ये और ये दोनों बराबर हैं। इसका मान होता है रूट थ्री बराबर ए सी का मान साठ माइनस एच है, बी क्यू का मान अभी अभी निकल के हमारा ये आया है, तो इसको हम कर ही लेते हैं गुणा। रूट तीन से गुणा किया, रूट तीन से गुणा किया, बराबर में आ गया साठ रूट थ्री और नीचे आ गया तीन। अब तीन से गुणा करेंगे, तीन दूनी छः यानी बीस आ गया, यानी बी क्यू बराबर हमारा आ गया कितना, बीस रूट थ्री। इसको समीकरण एक मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। अब बी क्यू बराबर क्या हो गया, मान रख दो बीस रूट थ्री, लिख दो समीकरण एक से, समीकरण एक से, ठीक है। क्यों, बी क्यू का मान वहीं से लिया ना। अब देखिए इसको उठा के रख दिया यहाँ पर, चला ही जाएगा, यानी बीस रूट थ्री बटे में रूट थ्री बराबर साठ माइनस एच, रूट रूट गायब हो जाएगा, बीस ही तो आया खाली, तो बीस, ये साठ इधर आ गया तो माइनस का साठ आ जाएगा बराबर माइनस का एच, घटाओगे तो माइनस का चालीस आएगा बराबर माइनस का एच, माइनस माइनस काट दोगे तो कितना आ गया, एच बराबर कितना आ गया, चालीस मीटर। तो क्या लिख दोगे, अतः मीनार की ऊंचाई बराबर चालीस मीटर। बताओ इतना सरल सवाल आ रहा है कितने में, छह नंबर में। तो कैसा लगा सवाल, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।